X plus one by x equal to twelve और x square minus one by x square is fifty, then find the value of x to power four minus one upon x to power four. आपको जो वैल्यू निकालनी है वो x to power four minus one upon x to power four की वैल्यू निकालनी है। अब इसके लिए आपके पास ये दो इन्फॉर्मेशन है, x plus one by x और x square minus one by x square. तो देखो, अगर मैं इसमें a square minus b square की जो बेसिक आइडेंटिटी उसको अप्लाई करता हूँ तो मुझे a plus b a minus b के फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा इसे। अब चूंकि ये पावर फोर वाला मामला है तो पावर फोर वाले मामले में अगर मैं x to power four minus one upon x to power four की वैल्यू जानना चाहूँ तो इसको मुझे लिखना पड़ेगा x square plus one upon x square और x square minus one upon x square. तो ये पार्ट तो मेरे पास है, पचास इसका वैल्यू दिया हुआ है, ये पार्ट मेरे पास नहीं है। तो अब इस पार्ट की वैल्यू कैसे जान पाएंगे हम? उसके लिए आपको लौटना पड़ेगा पुराने फार्मूले में। मैं आपको एक बार फिर से बता दूं वही फार्मूला जो आपने अभी यहाँ यूज़ किया था। जैसे x plus one upon x की वैल्यू आप निकालना चाहते हैं स्क्वायर में, तब आप उसको लिखते हैं x square plus one upon x square plus two into x into one upon x, और ये दोनों कैंसिल हो जाता है तो प्लस टू आ जाता है। तो यहाँ से आप अगर इतने की वैल्यू निकालना चाहें तो वो वैल्यू बनेगी x plus one upon x का स्क्वायर, और ये टू इधर आ गया, उससे आपको मिल जा रहा है x square plus one upon x square. अब इतना ही तो चाहिए ना आपको, तो इसके लिए आपके पास x plus one upon x है, ऑलरेडी है आपके पास, तो आप अगर उसकी जगह ट्वेल्व रख देते हैं तो ये ट्वेल्व हो जाएगा, उसका स्क्वायर कर दें, माइनस टू कर दें। बारह का वर्ग होता है एक सौ चवालीस, उसमें दो घटा दें तो ये हो जाएगा एक सौ बयालीस। एक सौ बयालीस जो वैल्यू आती है वो x square plus one upon x square की है। तो एक पार्ट की वैल्यू आ रही है एक सौ बयालीस, दूसरे पार्ट की वैल्यू आपके पास है पचास। तो अब आपके पास दोनों ऐसी वैल्यू मिल गई जिनके थ्रू आप रिक्वायर्ड वैल्यू को निकाल सकते हैं। आपको करना कुछ नहीं है, केवल आपको गुणा करना है। तो गुणा करना है तो आपको <clears throat> एक सौ बयालीस का पाँच गुना कर देंगे, उसके आगे ज़ीरो लगा देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। या चाहें तो आप इसके लिए एक और तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। गुणा करने के बहुत सारे तरीके आपको समझने पड़ेंगे, सोचने पड़ेंगे, ताकि आपका काम कम समय में हो जाए। जैसे मैं क्या कर रहा हूँ, इस पचास को कर देता हूँ सौ और उसके बाद नीचे दो से भाग कर देता हूँ। तो इसका मतलब ये हो जाएगा, दो से मैं इसको गुणा भाग करूँ तो दो सत्ते चौदह, दो एक कम दो, और फिर उसके आगे दो ज़ीरो लगा दो, तो ये सात हज़ार एक सौ इसका उत्तर आएगा। ऑप्शन डी में आपको ये आंसर दिया हुआ है।
ये मेरा तरीका हुआ। आप अपने ट्रेडिशनल तरीके से करते तो एक सौ बयालीस गुणित पचास करते आप, ये ज़ीरो लगा देते, फिर पाँच दूनी दस का ज़ीरो लगाते, पाँच चौक बीस, बीस एक इक्कीस का आप एक लगाते, दो बच जाता, पाँच एकम पाँच और दो सात आता। तो ये आपका पारंपरिक का तरीका है जिसे आप इस्तेमाल करते हैं। आप चाहें तो इसे इस्तेमाल करके इस तरीके से आप सवाल को बना लें, लेकिन आप अगर थोड़ा सा टाइम बचाना चाहें तो उसके लिए ये तरीका बेहतर होगा।